इन वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको स्पेशल बताने वाला हूँ और यहाँ पे जो कैंडिडेट, बहुत सारे कैंडिडेट कमेंट कर रहे थे कि सर मेरे इतने नंबर हैं, इतने नंबर हैं, तो मैं आपको एग्जैक्ट बताने वाला हूँ कि कितने नंबर, यानी कि टोटल जो स्टूडेंट्स हैं वो केवल पास ही हो पाए हैं, ठीक है, और कितने स्टूडेंट्स यहाँ पे पासिंग मार्क्स भी नहीं लेके आ पाए हैं। तो वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपके लिए बताने वाला हूँ। और काफ़ी स्टूडेंट्स ने बताया कि ऑब्जेक्शन किस तरीके से लगाना है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। कौन कौन से क्वेश्चंस पे ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं स्टूडेंट्स, ये तो आपको ही बताना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, सबसे मेन बात यह है कि क्वालिफाई जो पासिंग मार्क्स थे, सबसे पहले उनके बारे में जानना होगा आपको। केवल पास ही हो पाए, यानी कि क्वालिफाई कितने कैंडिडेट हो पाए हैं, क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके तेईस नंबर, यानी कि तीस नंबर, उनतीस नंबर, इस तरीके से नंबर हैं। तो जो पास नहीं हो पाए, क्वालिफाई नहीं हो पाए, तो उनका यहाँ पे कोई भी मतलब नहीं है। दूसरी बात, जो कैंडिडेट नॉर्मलाइजेशन की बोल रहे हैं, नॉर्मलाइजेशन किस तरीके से होगा और नॉर्मलाइजेशन से किस किस के लिए फ़ायदा होगा, कौन का यहाँ पे सिलेक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है, वो सारी जानकारी इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। जैसा मैंने आपके लिए हमेशा से हेल्प करता आया हूँ दोस्तों SK CAREER POINT के चैनल के वजह से, उसी प्रकार से आगे भी आप सबके लिए हेल्प की जाएगी। इसलिए कोई भी कैंडिडेट चैनल पर नया है, चैनल को सब्सक्राइब पहले कर लीजिए, क्योंकि सारी अपडेट यहाँ पे आप सबके लिए बताई जाती हैं और आगे भी बताते रहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे डियर स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, देखिए मैक्सिमम कैंडिडेट के यहाँ पे कम से कम 200 से 200 प्लस यहाँ पे कमेंट्स आए हैं और उन कमेंट्स में यहाँ पे जो नॉर्मली जो नंबर स्टूडेंट्सों के द्वारा बताए गए हैं वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ, आपको जिससे अनुमान लग जाएगा। एक्चुअल में क्या होता है दोस्तों, कोई भी एग्ज़ाम जो होता है उसके बाद में स्टूडेंट्सों को बस यही होता है कि उनका सिलेक्शन हो जाए। हालांकि रिज़ल्ट आने वाला है, रिज़ल्ट आपका जल्दी आएगा और जैसे रिजल्ट आएगा उसकी इन्फॉर्मेशन आपको अपने प्यारे चैनल SK CAREER POINT के द्वारा जल्दी से जल्दी बताई दी जाएगी। लेकिन उससे पहले स्टूडेंट्सों में ये होता है कि कितने नंबर स्टूडेंट्स के हैं और क्या-क्या क्राइटेरिया है और कितने जो है पासिंग मार्क्स हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें स्टूडेंट्सों के मन में रहती हैं रिजल्ट आने से पहले। तो वो चीज़ मैं आपके लिए क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे काफ़ी स्टूडेंट्स ने कमेंट किए हैं। जैसे नॉर्मली जो रेंज है स्टूडेंट्सों की, ऐसा नहीं है कि सिक्सटी प्लस सभी स्टूडेंट्सों के नंबर हैं, ठीक है, सिक्सटी प्लस सभी के नहीं है दोस्तों। कितने कितने नंबर यहाँ पे देख पा रहे हैं आप। देखिए मैं आपको बताऊँगा, यहाँ पे, अ, यहाँ पे कमेंट किया, देखिए सर मेरे फोर्टी वन नंबर हैं, थर्टी नाइन, थर्टी एट, ठीक है, इस तरीके से देखिए बहुत सारे ऐसे कमेंट हैं यहाँ पे, आप देखते जाइए, thirty eight, thirty six, forty two, forty, और यहाँ पे इस तरीके से देखेंगे थर्टी एट, और यहाँ पे देखिए ये जो कमेंट आया है यहाँ पे ये 58 अभी ये कैंडिडेट का आया है, ठीक है। उसके बाद में 46, 39, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों जो रेंज है इनकी, यहाँ पे देखेंगे ट्वेंटी टू, ट्वेंटी एट, सॉरी यहाँ पे 40, तो इस तरीके की जो रेंज है नंबरों की दोस्तों, यहाँ पे जो पासिंग, सबसे पहले जो आप लोगों को पासिंग मार्क देखने होंगे, उसके बाद में जो क्राइटेरिया है इसका, ठीक है। देखिए नॉर्मल जो रेंज है नंबरों के स्टूडेंट्स द्वारा जो बताए गए हैं, तो यहाँ पे एवरेज 40 है, ठीक है, एवरेज 40 है, लेकिन 40 से एबव जिनके नंबर हैं दोस्तों, चाहे वो कौन सी कैटेगरी का हो, तो यहाँ पे उसके लिए चांस हो सकते हैं इन कमेंट्स के अकॉर्डिंग। देखिए मैक्सिमम कैंडिडेट ने कमेंट किए हैं यहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों 250 प्लस कमेंट हो चुके हैं, ठीक है। तो देखेंगे आप लोग। अब डियर स्टूडेंट, सबसे पहले आप इस चीज़ का अनुमान लगाइए, यहाँ पे देखिए जो ये वैकेंसी जारी की गई थी, यहाँ पे टोटल जो वैकेंसी है 5505, इसमें क्राइटेरिया क्या क्या था, देखिए यहाँ पे सब कुछ आपके लिए क्लियर क्लियर बता रखा है मैंने, और एक बार फिर से और बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे नंबर देखिए, देखिए कोविड के कितने कितने नंबर यहाँ पे जो है जुड़ेंगे, पाँच नंबर जुड़ेंगे, दस नंबर, पंद्रह नंबर। अब जिसके पास सिक्स मंथ का जो है एक्सपीरियंस है कोविड में काम किया हुआ, तो पाँच नंबर उसके लिए मिल जाएंगे, और जिसके साल एक साल का है तो दस नंबर, दस परसेंट बढ़ेंगे उसके, और जिसके पास वन ईयर और सिक्स मंथ यानी कि डेढ़ साल से ऊपर है तो उसके लिए यहाँ पे पंद्रह नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे। दोस्तों ये बहुत बड़ा यहाँ पे बेनिफिट है। और मान के चलिए किसी भी कैंडिडेट के पासिंग मार्क्स, सबसे पहले मैं आपको पासिंग मार्क के क्राइटेरिया बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए जो जनरल के कैंडिडेट हैं उनको कम से कम तैंतीस परसेंट मार्क तो लेके ही आने, ये मैंने आपको अगली वीडियो में भी बताया था। अगर इस नंबर से ज़्यादा आपके हैं तो वो पास हैं, क्वालिफाई हो चुके हैं, लेकिन चाहे वो जनरल का कैंडिडेट है उसके नंबर ट्वेंटी सिक्स आए हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि उसमें ये जो नंबर जुड़ जाएंगे कोविड वाले, ठीक है। तो जो पासिंग मार्क लेके आएगा, ये मिनिमम क्वालिफिकेशन क्वालिफाई मार्क्स हैं सीबीटी में, जिनके नंबर इतने आए हैं तो उनमें ही जो आगे की प्रोसेस होगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो पास भी नहीं हुए, क्वालिफाई भी नहीं हुए, उनके लिए ये बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से बता रखा था। और दूसरी बात, जो ओबीसी कैंडिडेट हैं कम से कम तीस नंबर हैं। अब देखिए काफ़ी कमेंट्स आपने देखे होंगे जो मैंने आपको अभी दिखाया था, इसीलिए कमेंट्सों को दिखाया था, जहाँ पे जिसने जिस स्टूडेंट के ट्वेंटी सिक्स नंबर हैं, ठीक है, ओबीसी में है, लेकिन उसको मिनिमम कितने लेके आने थे, तीस लेके आने थे, तो वो दोस्तों क्वालिफाई नहीं हो पाया, ठीक है। तो वो यहाँ पे जो है आ, बोल सकते हैं क्वालिफाई नहीं हुआ है सीधा सीधा। और उसके बाद में एस सी एस टी वालों के लिए चौबीस परसेंट है, यानी कि चौबीस नंबर है, सौ में से चौबीस नंबर से ऊपर हैं, तो उनके लिए यहाँ पे जो है नॉर्मलाइजेशन भी होगा और उनके नंबर भी ऐड होंगे, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन उनके लिए ही होगा, ठीक है। और नॉर्मलाइजेशन की जो प्रक्रिया मैंने आपके लिए बताई है वो किस तरीके से लागू होने वाली है, देखिए नॉर्मलाइजेशन जैसे मान के चलिए आपकी छः शिफ्ट हैं, ठीक है, छः शिफ्टों में से आपके जो शिफ्ट देखी जाएंगी, ठीक है, सभी शिफ्टों को देखा जाएगा कि कौन सी शिफ्ट टफ है। जिस शिफ्ट में टफ क्वेश्चंस थे और उस शिफ्ट में किसी भी कैंडिडेट के जैसे मान के चलिए कम नंबर आए, थर्टी सिक्स नंबर आए थे, ठीक है, और वो शिफ्ट हार्ड थी, तो उस शिफ्ट के उस कैंडिडेट के नंबर वहाँ पे बढ़ जाएंगे अदर शिफ्ट की तुलना में, ठीक है। इस तरीके से आपको जो है नॉर्मलाइजेशन से फ़ायदा मिलेगा, लेकिन पासिंग मार्क्स आपके होने ही चाहिए, ठीक है। जो पास हुए कैंडिडेट उनके लिए नॉर्मलाइजेशन भी होगा। और ये जो कोविड वाले नंबर हैं दोस्तों, कोविड के नंबरों को आप देख लीजिए, छः, पाँच नंबर, दस नंबर, पंद्रह नंबर, जो कितना बेनिफिट यहाँ पे होगा जिन्होंने भी कोविड में काम किया है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी बात है जिन्होंने भी कोविड में काम किया है। और उनके मान के चलिए किसी के पैंतीस नंबर हैं और उसके पास डेढ़ साल काम किया हुआ है, तो दोस्तों पंद्रह नंबर यहाँ पे जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा बेनिफिट उसके लिए हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको जो है सारा क्राइटेरिया देखा जाएगा। और मैंने आपके लिए कट ऑफ दोस्तों बता दिया है, कट ऑफ आपकी एग्जैक्ट रहने वाली है। अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो वो जाके ज़रूर देखेंगे, जिससे आपको हंड्रेड परसेंट पता लग जाएगा कि हाँ ये एक्यूरेट है या नहीं है, ठीक है। और आपके रिजल्ट की बात मैं आपको बताऊं दोस्तों, रिजल्ट आपको बहुत जल्दी ही आ जाएगा। काफ़ी स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे रिजल्ट, रिजल्ट कब तक आ जाएगा। देखिए रिजल्ट का होता है आपकी जैसे ही answer key आज जारी कर दी गई है। सबसे पहले इसके जो स्टूडेंट्स हैं ऑब्जेक्शन, जो किसी भी स्टूडेंट्स को किसी भी क्वेश्चंस में कन्फ्यूज़न है, उनको ऐसा लग रहा है कि मैंने क्वेश्चन को सही किया है और answer key में क्वेश्चन गलत बताया है, तो वो ऑब्जेक्शन लगाएंगे, ठीक है। ऑब्जेक्शन के आप सबको पता है तीन से चार दिन ऑब्जेक्शन में ही लग जाएंगे। और ऑब्जेक्शन के बाद में जो भी सुधार होके उनको बताया जाएगा, फिर अगर answer key में कोई भी क्वेश्चन गलत होगा तो वो बता देंगे आपको। उसके बाद में जो है आपका रिजल्ट के बारे में कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी और वो हम आपको आगे बता देंगे, ठीक है। अभी बस ये प्रक्रिया रहने वाली है, ठीक है। और ऑब्जेक्शन किस तरीके से आपको लगाना है दोस्तों, कौन से क्वेश्चन पे लगाना है ये आपको पता ही है। जिस भी स्टूडेंट को कन्फ्यूजन है क्वेश्चंस में, वो एक बार क्वेश्चन मुझे बताइए कौन से क्वेश्चन पे आप लगाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद में ऑब्जेक्शन की जो वीडियो दोस्तों अलग से लेके आऊँगा, इसके लिए आपको उसमें पूरी जानकारी मिल जाएगी ऑब्जेक्शन के लिए, ठीक है। तो बस ये जो स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि सर इतने नंबर हैं, तो सबसे पहले नंबरों के बारे में मैंने आपको अच्छे से बता दिया है, कट ऑफ भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। उम्मीद करता हूँ आपके पास कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होगी, ठीक है। कोई भी कन्फ्यूज़न अगर होती है उसके बाद भी तो आप कमेंट करके पूछेंगे और मैं आपको पूरी जो है अच्छे तरीके से जानकारी देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग इसी तरीके से जैसे देख पा रहे हैं मैंने आपके लिए हमेशा हेल्प करते हुए आए हैं हर किसी भी कैंडिडेट के लिए, तो आगे भी करते रहेंगे, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। जो भी कैंडिडेट नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट रहेगी वो हम आपके लिए ज़रूर भेजेंगे, क्योंकि ये दोस्तों आपके लिए भी बेनिफिट है। इसमें सारी चीज़ जो भी आगे क्राइटेरिया रहेगा वो हम आपके लिए बताते रहेंगे, ठीक है। और रिजल्ट आपका कब तक आएगा वो भी हम आपको बता देंगे, लेकिन अभी जो ऑब्जेक्शन का क्राइटेरिया रहने वाला है उसके बाद में रिजल्ट की ही रिजल्ट आपका जल्दी ही आएगा, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।